बच्चों, फर्स्ट ईयर की फिजिकल केमिस्ट्री की पहली क्लास में तुम सबका स्वागत है। तो आज हम पढ़ेंगे गैसियस स्टेट या गैस अवस्था। तो तुमको ये तो पता ही है कि पदार्थ की तीन अवस्थाएँ होती हैं, ठोस, द्रव और गैस। और इनका जो आधार होता है वो क्या होता है, इनके अणुओं के मध्य दूरी, कि जब गैस के कण कितने पास हैं या कितने दूर हैं उसके आधार पर इनकी अवस्था तय होती है। जैसे ठोस और द्रव के जो कण हैं एक दूसरे के काफ़ी पास पास होते हैं और जो गैस के कण हैं वो एक दूसरे से दूर होते हैं। इसलिए क्या होता है, ठोस जो होता है उसके, उसकी तो जो आकार है वो और आयतन दोनों निश्चित होते हैं। द्रव का जो आकार है वो निश्चित नहीं होता, जबकि आयतन निश्चित होता है। जबकि जो गैस अवस्था होती है उसका न तो आकार निश्चित होता है और न आयतन। तो ये जो गैस है इनकी जब ये इतने दूर दूर होते हैं तो उनमें कौन कौन से गुण आ जाते हैं। पहला गुण तो ये होता है कि ये बहुत जल्दी एक दूसरे में मिक्स हो जाते हैं, विकसित हो जाते हैं और मिलकर के एक समांग मिश्रण बना लेते हैं जिसमें कि अणुओं को अलग अलग नहीं किया जा सके। तो जब दो गैस मिलती हैं तो वो उनको एक दूसरे से अलग हम डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते। तो ये होता है उनका विसरण का गुण। दूसरा क्या होता है, उनकी संपीड्यता। संपीड्यता क्या होती है कि किसी को दबाने पर वो कितना दब जाता है, तो वो, वो जो गैस है उस, उसमें ये संपीड्यता के गुण होते हैं। इसके अलावा जो गैस होती हैं वो कुछ नियमों का पालन करती हैं जो कि दाब, आयतन और ताप में संबंध बताते हैं। इसके कारण क्या क्या कौन कौन से नियम बनते हैं, बॉयल्स का नियम, चार्ल्स का नियम, ग्राहम का नियम और आवोगाद्रो नियम। ये सभी नियम तुमने पहले क्लासों में पढ़े हुए हैं, तो उसको एक बार फिर से पढ़ लेना। और इनके आधार पर हम क्या बनते हैं, गैस का ही नियम P V equal to N R T जो होता है वो गैस नियम इस इन, इन सब नियमों को मिला करके बनता है। इसके बाद में आज हम क्या पढ़ेंगे, गैसों का अणुगति सिद्धांत। तो ये गैसों का अणुगति सिद्धांत किससे है, या गैसों अणुओं की गति से संबंधित होता है। तो ये जो गैसों का अणुगति सिद्धांत होता है उसमें कौन-कौन से अभिग्रहित होते हैं। पहला तो ये होता है कि जो अणुओं का जो वास्तविक आयतन होता है, गैस का वास्तविक आयतन, वो गैस के आयतन की अपेक्षा नगण्य होता है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर किसी भी पात्र में गैस के अणु हैं तो वो उसने उसमें जितने भी अणु हैं वो जो पात्र का आयतन है उसका आयतन घेर लेते हैं। तो अगर गिला एक हम गिलास को हम इमेजिन कर लें कि गिलास में अणु भरे हुए हैं, तो उसमें जो अणु भरे हुए हैं उनकी जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा होगी, पर एक अणु उसका जो आयतन होगा वो पूरे गिलास के जो आयतन है उसकी अपेक्षा नगण्य होगा।
ठीक है, दूसरा दूसरा इसका अभिग्रहित क्या है कि जो अणु है वो ठोस होते हैं, गोलाकार होते हैं और प्रत्यास्थ होते हैं। इनमें न तो कोई आकर्षण बल होता है और न कोई प्रतिकर्षण बल होता है। ये इसका दूसरा अभिग्रहित है। तीसरा अभिग्रहित क्या है कि ये जो अणु है सीधी रेखाओं में तीव्र गति से हर दिशा में चलते रहते हैं और ये अपनी दिशा कब बदलते हैं? जब या तो अणु या पात्र की दीवार से टकराते हैं तभी ये अपनी दिशा बदलते हैं। और ये जो टक्कर टक्कर है ये प्रत्यास्थ होती है। और इनकी जो अणुओं की जो गति है गुरुत्व गुरुत्वाकर्षण गुरुत्वाकर्षण द्वारा प्रदान की हुई गति बहुत नेग्लिजिबल, बहुत कम होती है। और तो ये जो गैस का जो दाब होता है वो किस कारण होता है कि जो अणु के पात्र है वो जो दीवारों से टक्कर लगाते हैं उसके कारण उनका दाब होता है। ठीक है, तो गैस के अणुओं की जो गति है वो भिन्न भिन्न होती है, इनकी इसलिए इनकी गतिज ऊर्जा भी भिन्न भिन्न होती है। और जो गतिज ऊर्जा है और परम ताप एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। जब ताप अधिक होगा तो अणु का वेग भी अधिक होगा और उनकी गतिज ऊर्जा भी अधिक होगी। ठीक है, तो ये सब क्या है, गैस के अभिग्रहित। अब इसके बाद में इनकी वैलिडिटी, कि ये जो इनके जो अभिग्रहित जो हैं उनकी वैलिडिटी क्या है। तो अभिग्रहित पहला जो है उसकी वैलिडिटी क्या है कि अगर हम गैस को दबाएंगे, संपीड्य करेंगे तो वो बहुत अधिक दब जाती है। तो इसके कारण इसका मतलब क्या हुआ कि कि गैस के अणु के मध्य बहुत सारा स्पेस है, तभी वो दबेगी। तो दबेगी इसका मतलब है कि उसका जो आयतन है, अणु का आयतन है, गैस के आयतन की अपेक्षा बहुत कम होता है। ठीक है, अभी कहीं दूसरा है कि ये जो है जो उसका वो कि, किस तरह से हम जस्टिफाई करेंगे कि गैसें उसी स्थान पर प्रसारित हो जाती है जो उन्हें उपलब्ध होता है। तो ये बात उच्च संपीड्यता के लिए सही है कि जो जहाँ पे अणु एक दूसरे के समीप होंगे तो उनके मध्य जो आकर्षण बल है वो उनमें उनमें होगा और ये उस समय सबसे अधिक होगा। इसलिए स्पष्ट है कि कोई भी आकर्षण बल इनमें नहीं होता ये, और इसलिए ये पूर्णतः प्रत्यास्थ होते हैं और उनकी टकरों में इनकी गतिज ऊर्जा का कोई कम, गतिज ऊर्जा में कोई कमी नहीं होती। ठीक है, तो इसका दूसरा अभिग्रहित भी सही है। ठीक है, उसके बाद में इनके जो ब्राउनी गति है उससे हम हमारी तीसरा जो अभिग्रहित है उस वो वो सही साबित होता है कि उसकी ब्राउनी गति से ये है कि ये एक दूसरे से टकराते हैं और टकराने के बाद इनकी जो गति है वो चेंज हो जाती है। ठीक है, और जब हम एक खाली जार में जिसमें खाली गैस ही उपस्थित हो उसमें हम ब्रोमीन जार से भरे जार को उल्टा रख दें तो क्या होता है कि ब्रोमीन के लाल भूरे वाष्प भारी होते हुए भी ऊपर से जार में आ जाते हैं। इसलिए इससे इससे क्या सिद्ध होता है कि अणुओं के मध्य कोई गुरुत्वाकर्षण बल नहीं होता।
ठीक है, तो चौथा अभिग्रहित सही हो गया। पांचवें अभिग्रहित को इस तरह समझाएंगे कि यदि किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन कम किया जाता है तो अणुओं की गति समान रहने के कारण पात्र की दीवार पर प्रहारों की संख्या बढ़ जाएगी, इसके फलस्वरूप दाब भी बढ़ जाएगा। तो और जब गैस का आयतन बढ़ाया जाता है तो पात्रों की दीवारों की में, में जो टक्करों की संख्या है वो घट जाएगी और दाब कम हो जाएगा। तो इससे क्या सिद्ध होता है कि गैस का जो दाब है वो किसके कारण है, उसके, उसके अणुओं की जो, जो टकरा रहे हैं, दीवार से जो टकरा रहे हैं, उसके कारण गैस का दाब होता है। तो ये पांचवा अभिग्रहित हो गया। ठीक है, उसके बाद में छठा अभिग्रहित है, उसके दो भाग हैं। पहला भाग तो ये है किसी गैस के विभिन्न अणुओं की गतिज ऊर्जा भिन्न भिन्न होती है, और दूसरा क्या है, गैसों की औसत गतिज ऊर्जा उसके परम ताप के अनुक्रमानि, अनुक्रमानुपाती होती है। तो भाग, भाग एक को तो हम अणुओं की टक्कर के आधार पर समझाएंगे कि जब कोई अणु दूसरे अणु से टकराता है तो उसकी गतिज ऊर्जा के एक अंश में कमी आ जाती है, और जब वह तीसरे अणु से टकराता है तो ऐसा संभव हो सकता है कि उसकी गतिज ऊर्जा बढ़ जाए। इसी तरह से सभी अणुओं की गतिज ऊर्जा बढ़ती घटती रहती हैं, जिसलिए उनकी जो टोटल जो गतिज ऊर्जा है वो समान होती है। तो इससे भाग्य ए एक की को हम सत्य साबित कर सकते हैं। ठीक है, दूसरा भाग, दूसरा जो पार्ट है वो इस, उसकी पुष्टि इससे होती है जब गैस का ताप बढ़ाया जाता है तो अणु की गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है, इसलिए उच्च ताप पर अणुओं की औसत गतिज ऊर्जा ताप की तुलना में अधिक होती है। अतः औसत गतिज ऊर्जा और परम ताप एक दूसरे के ऊपर निर्भर करते हैं या एक दूसरे के अनु, अनुक्रमानुपाती होते हैं। तो ये उसकी वैलिडिटी है। ठीक है, तो ये हो गया अणुगति सिद्धांत के अभिग्रहित क्या है और उनकी वैलिडिटी कैसे कर सकते हैं। ठीक है, अब हम सेकंड पार्ट में क्या करेंगे कि इसके लिए जो इसकी इक्वेशन है उसकी व्युत्पत्ति कैसे होती है।